Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi Creations. तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए महाशिवरात्रि से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स का पार्ट टू लेकर आई हूँ। पहले भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर करे हैं और अब या फिर अगर और हुए तो और आने वाली वीडियो में मैं आपके सारे क्वेश्चन का आंसर कर दूंगी। तो आप पूरा वीडियो देखें ताकि आपको आपके क्वेश्चन का आंसर जरूर से मिल जाए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, दी क्या हम माँ दुर्गा के साथ शिव जी की वर्षगांठ मना सकते हैं? माँ दुर्गा और माता सती दोनों का अलग अलग रूप है। शिव जी के साथ महाशिवरात्रि पर हम पार्वती माता की पूजा करते हैं, तो उस दिन आप दुर्गा माता की पूजा ना करें शिव जी के साथ। मिट्टी तो हर जगह अवेलेबल होती है और हल्दी तो हमारे घर में डेफिनेटली होती ही होती है, तो आप मिट्टी से माता पार्वती बना सकते हैं, उसमें तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। इसलिए माता पार्वती की हमें जो वर्षगांठ है वो हमें गौरी माता के साथ यानी पार्वती माता के साथ ही मनानी है, दुर्गा माता के साथ हम नहीं मना सकते हैं क्योंकि दोनों बहुत अलग अलग स्वरूप है माता के। जैसे हम तुलसी विवाह वाले दिन तुलसी माता का विवाह परशुराम जी से नहीं करा सकते हैं क्योंकि परशुराम जी भी तो कृष्ण जी, विष्णु जी के ही अवतार हैं, पर हम वैसा नहीं कर सकते। हम सिर्फ विष्णु जी या फिर कृष्ण जी के साथ माता तुलसी का विवाह करा सकते हैं। तो फिर आप शिव जी का भी माता पार्वती के साथ ही विवाह कराएं, दुर्गा माता के साथ ना कराएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे यहाँ पार्वती माता की मूर्ति नहीं है तो उनका विवाह दुर्गा माता से करा दे क्या? मैं इसका ऑलरेडी अभी अभी आंसर कर चुकी हूँ कि आपको पार्वती माता के साथ ही विवाह कराना है, आप मिट्टी से पार्वती माता बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रात्रि की निष्ठा पूजा होती है तो मोस्टली मंदिर बंद हो जाते हैं, तो फिर उस समय ऐसा माहौल नहीं होता कि हम मंदिर जा सके, तो चार पहर की पूजा कैसे करें? मैंने लास्ट वीडियो के लास्ट क्वेश्चन में इसका आंसर किया था। चार पहर की पूजा आपने जैसे मैंने दो पूजा विधि सिखाई है उन्हीं प्रोसीजर से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या कुंवारी कन्या शिवरात्रि में शिव जी की पूजा कर सकती है? क्योंकि शिवलिंग अविवाहित कन्याएं छू नहीं सकती। शिवलिंग की आप पूजा कर सकते हैं, शिवलिंग पर जल अर्पित कर सकते हैं, फूल अर्पित कर सकते हैं, चंदन अर्पित कर सकते हैं। अगर आपको कोई मन में शक है तो आप बस ऊपर से सारा सामान चढ़ा सकते हैं, बिना छुए, टच ना करें आप, बिना छुए सारा सामान ऊपर से अर्पित कर दें, क्योंकि ऐसा कई लोग बोलते हैं कि टच नहीं करना चाहिए, तो आप चंदन, सूखा चंदन ऊपर से अर्पित कर दें, ऐसे सब आप ऊपर से अर्पित कर सकते हैं। फूल चढ़ा दें, धतूरा चढ़, सब कुछ चढ़ा सकते हैं, बस ऊपर से आप चढ़ा दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो मैरिड नहीं है वो इस तरह से पूजा कर सकते हैं? यस, आप उस तरीके से ही पूजा कर सकते हैं। बस जो मैंने एक ही चीज भगवान को टच करके लगाना आपको सिखाया है वो है चंदन, वो आप ऊपर से भी अर्पित कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या पुरुष भी माता को मंगलसूत्र या सिंदूर, मंगल माला या सिंदूर लगा सकते हैं माता को माँ या बहन मान के?
आप माता को ये सब अर्पित कर सकते हैं, बट अगर आप सिंदूर चढ़ा रहे हैं तो आप माता की मांग में अर्पित ना करें। आप अपनी माता को सिंदूर जरूर दे सकते हैं, बहन को भी सिंदूर दे सकते हैं, पर मांग में थोड़ी लगा सकते हैं। तो आप माता को शिव जी से आप सिंदूर छुआएं और माता के चरणों में आप अर्पित कर सकते हैं, या पास में उनके सिंदूर की डब्बी रख सकते हैं, पर माता की मांग में सिंदूर ना भरें और उनके गले में मंगलसूत्र भी ना पहनाएं। सब आप उनके पास अर्पित कर दें, पर उनको ना मांग में सिंदूर लगाएं और ना उनको मंगलसूत्र पहनाएं, बस उनके पास अर्पित कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवरात्रि का घर पर कैसे पूजन करें, उसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है। मैं शिवरात्रि से रिलेटेड जितने वीडियोस बना चुकी हूँ उन सबका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंगल अनमैरिड लड़कियां मंगलसूत्र चढ़ा सकती हैं? यस, आप चढ़ा सकती हैं और गले में भी पहना सकते हैं। वैसे तो आपके घर में आपकी मम्मी होंगी, चाची होगी, भाभी होगी, कोई तो होगा ही, तो आप उनके साथ पूजा करने जा सकते हैं। मंगलसूत्र और सिंदूर वो चढ़ा देंगे, चंदन वो चढ़ा देंगे, बाकी सब आप भी चढ़ा सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, can we use one chunri after washing it? तो आप माता की, आज माता की वर्षगांठ है तो माता के लिए नई चुन्नी लेकर जाए तो वो बहुत ही अच्छा होगा। आप छोटी सी छोटा सा लाल कपड़ा भी लेकर जा सकते हैं, बट माता के लिए आप नई चुन्नी लेकर जाएं। मंदिर पर दस दस रुपए में, पांच पांच रुपए में बहुत सारी चुन्नियां आपको मिल जाएंगी। शिवरात्रि के दिन ये ए टू जेड सामान आपको मंदिर पे अवेलेबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैम इस दिन सपरिवार मंदिर में रुद्र अभिषेक कर सकते हैं? यस, ये तो बहुत ही अच्छा होगा। आप घर पर भी रुद्र अभिषेक कर सकते हैं सपरिवार, और मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सफेद कौन सा चंदन? सफेद चंदन आपको पूजा की शॉप पर मिल जाएगा, और अगर आपको नहीं मिल रहा है तो फिर आप सफेद रंग का चंदन ना लगाकर पीले रंग का चंदन अर्पित कर सकते हैं। नेक्स्ट है, ये दो शंख क्यों रखे हैं, ये मैंने पिछले वीडियो में भी आंसर कर दिया था। वो मंदिर में पहले से रखे हुए थे, हम उनकी पोजीशन कैसे बदल सकते हैं, तो वो वहां पर पहले से पंडित जी ने ही रखे हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्रत विधि में कैसे पूजा करें? तो सेम इसी प्रोसीजर से आपको व्रत में भी पूजा करनी होती है, और व्रत आप फलाहार का करें, साबुदाना खिचड़ी वो सब आप खा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये सारा सामान किसे देना है? अगर मंदिर में पूजा कर रहे हैं तो, तो आप मंदिर में ही चढ़ा दें। अगर घर पर पूजा कर रहे हैं तो बाकी सारा सामान का तो आप विसर्जन कर सकते हैं, पौधों में डाल सकते हैं, और जो माता को श्रृंगार का सामान, चुनरी वो सब चढ़ाई है वो सब आप माता पार्वती के मंदिर में चढ़ा दें। किसी और को आप दे भी सकते हैं, खुद भी प्रसाद के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर कोशिश करके किसी देवी के मंदिर में आप चढ़ाकर आ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रृंगार का सामान का बाद में क्या करना है, तो मैंने आपको ये ऑलरेडी बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या पुरुष महाशिवरात्रि का गठबंधन कर सकते हैं और माता को श्रृंगार सामान चढ़ा सकते हैं? ये आप श्रृंगार सामान माता को चढ़ा सकते हैं और गठबंधन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवरात्रि में चार पहर की पूजा कितनी बार करें और कैसे करें? चार पहर की पूजा आप करें तो आप कर सकते हैं अगर आपका मन है तो, वरना हम तो एक ही पहर एक ही समय पूजा करते हैं। मोस्टली हम सुबह करना प्रेफर करते हैं।
या फिर हम शाम को पूजा करते हैं। दोनों में से किसी भी टाइम आप पूजा कर सकते हैं। जिस समय हम करते हैं मैं वो बता रही हूँ, शाम को या फिर प्रदोष काल में, मतलब शाम को प्रदोष काल में या फिर सुबह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या सुबह पूजा और वर्षगांठ मना सकते हैं? यस, सुबह पूजा करी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूजा मॉर्निंग में करनी है या इवनिंग में? ये मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया था और अभी वापस बता चुकी हूँ कि जब आप करना चाहें तब कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, can we use turmeric instead of soil to make Gauri Mata? मैंने वीडियो में ही बताया है कि आप हल्दी, मिट्टी, चावल का आटा, इनमें से किसी से भी माता की मूर्ति बना सकते हैं। चारों में से कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर गोबर का भी इस्तेमाल करा जा सकता है। तो यही सारे क्वेश्चंस थे जो आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं। अगर इनसे भी ज्यादा कोई और क्वेश्चन हो आपका तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, मैं उन सभी का आंसर करने की कोशिश करूंगी। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you.